नमस्कार दोस्तों, Dronacharya Academy की current affairs टुडे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज 17 जून 2020 है और मैं आपके लिए अगेन 16 जून और 17 जून के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs लेकर आया हूँ। 16 जून के भी current affairs इसी सीरीज़ में आपको मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक नए विचार के साथ। दोस्तों, आज का विचार है, भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमज़ोरी बन जाती है। When you trust in yourself you become strength and if you trust others you become weakness. दोस्तों, इसका सीधा सीधा मतलब बस यही है कि यदि आप अपने आप पर भरोसा रखेंगे तो वो आपकी स्ट्रेंथ बन जाएगी, आपकी ताकत बन जाएगी। और जहां आपने दूसरों पर विश्वास करना या दूसरों पर, अ, दूसरों पर आप यदि, अ, भरोसा रखना शुरू कर देते हैं और उनके, उन पर डिपेंडेंट होकर जीने लगते हैं तो वही चीज़ आपके लिए कमज़ोरी बन जाती है। तो याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा खुद पर भरोसा रखें। चलिए स्टार्ट करते हैं current affairs. दोस्तों, आज का पहला करंट अफेयर है, on which day world day to combat desertification and drought is observed. किस दिन विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों, ये दिवस, अ, कहीं ना कहीं डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए और जो सूखा पड़ता है ड्रॉट, उसको रोकने के लिए, लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। इसकी जो डेट है वो है 17 जून, यानी आज ही के दिन ये दिवस मनाया जाता है। क्लियर। और इसी के साथ 15 जून, 12 जून और 14 जून को कौन से दिवस मनाए जाते हैं, आपका होमवर्क है। So you just write in your comment box. Okay, ये सब आपको पहले सीरीज़ में मैंने बताया है। तो 17 जून को हम ये world day to combat desertification and drought मनाते हैं। ठीक है, इस साल इसकी जो थीम रखी गई है वो है food feed fibre, the links between consumption and land. Okay, this is the theme. So theme important है, याद रखिएगा। इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। मरुस्थलीकरण जमीन के खराब होकर अनुपजाऊ हो जाने की प्रक्रिया होती है। मतलब मरुस्थलीकरण कैसे कहते हैं, जब ज़मीन खराब हो जाती है, और ख़राब होने का मतलब है अनुपजाऊ हो जाए, उस पर कुछ भी पेड़ पौधे उग ना पाए। ठीक है, और ये होता है या तो जलवायु परिवर्तन के कारण यानी क्लाइमेट चेंज के कारण, या फिर किसी ह्यूमन एक्टिविटी के कारण। ओके, और इसी के साथ कुछ अन्य शुष्क, अर्ध शुष्क और निर्जल अर्धम नम इलाके की ज़मीन भी रेगिस्तान में बदल जाती है। ठीक है, ज़्यादा शुष्क हो जाए या ज़्यादा नमी वाला इलाका बन जाए तो ऐसी ज़मीन भी रेगिस्तान या मरुस्थलीकरण में बदलने लगती है। अतः ज़मीन की उत्पादन क्षमता में कमी और ह्रास होना ही मरुस्थलीकरण होता है। ठीक, जो संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन के महासचिव थे एंटोनियो गुटेरस, इन्होंने भी यही बताया कि विश्व मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस पर उन्होंने एक संकेत दिया या स, उन्होंने एक संदेश दिया जो इस बात की ऊपर संकेत करता है कि दुनिया हर साल 24 अरब टन उपजाऊ ज़मीन खो देती है due to all these all these conditions. Okay, ये सभी प्रॉब्लम्स के कारण क्या हो रहा है कि जो दुनिया है वो 24 अरब टन अपनी उपजाऊ ज़मीन को खो रही है हर साल। भारत में भी 29.3% भूमि क्षरण से प्रभावित है, मतलब इसी प्रॉब्लम से अफेक्टेड है। ठीक है, यूएनओ में एक जनरल असेंबली हुई और 1994 में इस मरुस्थलीकरण की रोकथाम का प्रस्ताव रखा गया। वहीं 1996 में इसे एक दिवस के रूप में मनाने के लिए घोषणा की गई। ठीक है, साथ ही 14 अक्टूबर 1994 में भारत ने भी मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए यूएनसीसीडी पर हस्ताक्षर कर दिए थे। ठीक है, और इसी के पश्चात 1995 से मरुस्थलीकरण का मुकाबला करने के लिए ये दिवस मनाया जाने लगा है। ठीक, तो यहाँ तक इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, who is the present attorney general of India? Bharat के वर्तमान अटर्नी जनरल कौन है? तो ये मुकुल रोहतगी, राजीव महर्षि, तुषार मेहता या के के वेणुगोपाल। तो आंसर आएगा यहाँ के के वेणुगोपाल। ये अभी न्यूज़ में भी रहे थे क्योंकि इनका भी कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। अभी इस साल ही इनका रिटायरमेंट था, लेकिन इनके वर्किंग को देखते हुए और इनकी ज़रूरत को देखते हुए कार्यकाल इनका भी बढ़ा दिया गया एक वर्ष। ठीक है, और यहाँ जो आपके ये तीन ऑप्शंस हैं, मुकुल रोहतगी, राजीव महर्षि एंड तुषार मेहता, तो आपको ये बतानी है तीनों हैं कौन, बिकॉज ये भी एक इम्पॉर्टेंट पोस्ट पर इस समय एस्टेब्लिश है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी यहाँ पर हम थोड़ा सा इनके बारे में ही देख लेते हैं। ठीक है, भारत के अटर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को एक साल का सेवा विस्तार दे दिया गया है और 30 जून को जो उनका कार्यकाल समाप्त हो रहा था, अब ये एक और साल अपना ये अटर्नी जनरल के पद पर रहकर अपना कार्य करेंगे। ठीक है, ये देश के एक प्रमुख वकील के वकील कहला कहलाया जाता है। ये अटर्नी जनरल का जो पद है ये देश का वकील के रूप में नियुक्त होते हैं। देश के हर जो देश के जितने भी केसेस होते हैं देश पर जो लग, मतलब देश के विरुद्ध जो किए जाते हैं, यूनियन गवर्नमेंट के थ्रू के लिए जो केसेस लगाए जाते हैं, उनकी जो पैरवी करता है वो होता है अटर्नी अटर्नल जनरल, ठीक है। और 30 जून 2017 को मुकुल रोहतगी के स्थान पर के के वेणुगोपाल को नियुक्त किया गया था, ठीक है। इसी के साथ पहले जो अटर्नी जनरल थे उनका नाम था एम सी सीतलवाड़, और जो अभी फोर्टीन्थ थे वो थे मुकुल रोहतगी, और जो वर्तमान है हमारे के के वेणुगोपाल, ये अभी फिफ्टींथ अटर्नी जनरल हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, who has been appointed as the CEO of UTI mutual fund. हाल ही में अभी यूटीआई म्यूचुअल फंड बैंक के एक सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, किसे किया ये हमें बताना है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा हमारा इम्तियाजुर रहमान। इम्तियाजुर रहमान को अभी यूटीआई म्यूचुअल फंड का सीईओ बनाया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry has implemented the ADIP scheme. किस मंत्रालय ने एडीआईपी स्कीम को लॉन्च किया है? तो एडीआईपी क्या है ये अभी हम बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूँ इस स्कीम को लॉन्च किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है। तो यहाँ आंसर रहेगा ministry of social justice and empowerment. ये सॉरी आपका आंसर क्या रहेगा? Ministry of skill development and entrepreneurship, ये नहीं होगा, ओके, ये आंसर नहीं है। Ministry of women and child development, ये भी नहीं है। मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर, ये भी नहीं है। इसका आंसर रहेगा minister of social justice and empowerment, okay, ये रहेगा इसका आंसर। तो चलिए नेक्स्ट आते हैं। आपकी ये जो तीनों चारों हमने अभी मिनिस्ट्री की बात की, इनके मिनिस्टर्स के बारे में पढ़ लेते हैं। तो मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी जनजाति मामलों के मंत्री कौन है इस समय? अर्जुन मुंडा, ये एमपी हैं लोकसभा से और जमशेदपुर इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। वहीं minister of social justice and empowerment यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, ये कौन है अभी? थावरचंद गहलोत, ये राज्यसभा से एमपी हैं और मध्य प्रदेश इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। Minister of skill development and entrepreneurship यानी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री, ये कौन है अभी? महेंद्र नाथ पांडे, ये भी एमपी हैं लोकसभा से और चंदौली इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। वहीं minister of women and child development यानी महिला और बाल विकास मंत्री, ये कौन है? स्मृति ईरानी, और एमपी से लोग ये एमपी हैं लोकसभा के, मतलब लोकसभा के सदस्य हैं और अमेठी इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। क्लियर, तो यहाँ तक आपको ये समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं ज़रा उस स्कीम की जो अभी हमने पढ़ी थी। तो ऑन फिफ्टींथ June 2020, Government of India organized the first ever ADIP camp. This camp was conducted to distribute free assistive aids to Divyangjan under the ADIP scheme. ये एक्चुअली एक ADIP scheme है जो गवर्नमेंट लॉन्च करती है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज करती है एक्चुअली। और इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है, ये दिव्यांग जो होते हैं, मतलब जो फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं, उनको असिस्टिव एड्स देना, मतलब छड़ी या आ, उनको वो जो दो पहिए वाली गाड़ी होती है जिसमें वो wheel chair, sorry wheel chair उनको देना है ना, और इस तरह के जो एड्स होते हैं जिनकी सहायता से वो अपने जीवन को जी सकें, ऐसी ज़रूरतों के सामान को देना, उसको डिस्ट्रीब्यूट करना ही ADIP scheme का मुख्य उद्देश्य होता है। तो the first camp to distribute free assistive aids was organised at Firozpur district Punjab. Punjab में ये पहला कैंप लगाया गया था और इसको ऑर्गेनाइज किया था एलिमको। एलिमको का फुल फॉर्म है artificial limbs manufacturing corporation of India, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के अंडर में काम करती है। ठीक है, यहाँ पर इसका जो मेन एम है, जो मैंने आपको बताया, provide assistance to disabled person for purchasing and fitting aids. ठीक है, मतलब वही जो डिसेबल्ड पर्सन है उनको ऐसी ज़रूरत की चीज़ें देना जिनसे उनकी जो आ, मतलब जिसके कारण वो डिसेबिलिटी है, वो डिसेबिलिटी उनकी दूर हो जाए। ठीक है, तो ऐसी उनको कोई भी एड्स देना, उनको ज़रूरत का सामान देना, यही इसकी ज़रूरत, वो इस स्कीम का मेन एम है। ठीक है, यहाँ पर जो रूल्स हैं इस स्कीम को, इस स्कीम से बेनिफिट लेने के लिए क्या ज़रूरी चाहिए। ठीक है, तो पहले तो वो पर्सन इंडियन होना चाहिए, इंडियन सिटीज़न, साथ ही उसके पास 40% डिसेबल्ड सर्टिफिकेट होना चाहिए और साथ ही उसकी मंथली सोर्स जो इनकम है वो 20,000 पर मंथ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी वो इस स्कीम से लाभ उठा पाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day international day of family remittance is observed. किस दिन हम अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेषण दिवस मनाते हैं? तो इसका आंसर तो है 16 जून। क्लियर, 16 जून को ये मनाया जाता है। ठीक है, लेकिन ये होता क्या है वो देख लीजिए। Every year the international day of family remittance is observed on 16 June by the United Nation. United Nation के द्वारा ये वाला डे मनाया जाता है, ठीक है, पूरे विश्व में। और इसकी जो इस साल की थीम थी वो थी remittance are a lifeline, remittance are a lifeline. ठीक है, अब ये है क्या एक्चुअली, ये दिन किसके लिए है? ये दिन है उन लोगों के लिए जो अपनी फैमिली को छोड़कर फॉरेन में रह रहे हैं, ठीक है, और वहाँ से फॉरेन करेंसी भेजते हैं अपनी फैमिली मेम्बर्स को। ठीक है, लेकिन वो फॉरेन करेंसी क्या है, इंडिया में आती है, तो हमारा क्या है, हमारे लिए वो फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि हमारा फॉरेन जो स्टोरेज है, फॉरेन कलेक्शन है, वो बढ़ता है। ठीक है, तो इसलिए उनका एक बहुत बड़ा योगदान होता है। एक तो वो अपनी फैमिली से दूर रह रहे हैं, ठीक है, तो इस उन्हीं लोगों के लिए ये दिवस मनाया जाता है। और यहाँ जो रिमिटेंस आया है वर्ड, इसका मतलब होता है Transfer of money by foreign worker to his or her family in their home country is called remittance. ठीक है, इसलिए यहाँ जो थीम भी रखी गई है वो रखी गई है रेमिटेंस आर अ लाइफलाइन। ठीक है, वर्ल्ड बैंक ने अभी हाल ही में एक सर्वे जारी किया था, एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें ये बताया गया था कि जो इंडिया का रेमिटेंस है ये घट गया है 23% in 2020 due to COVID nineteen crisis. Covid nineteen crisis के कारण क्या हुआ है, लोगों की नौकरियां चली गई हैं, वो अपने छोड़ छोड़ कर अपनी नौकरी क्या है अपने देश आ गए हैं और इस कारण ही इनका जो रेमिटेंस है वो 23% घट गया है। ठीक है, 2019 में ये कितना था, 83 बिलियन यूएस डॉलर था। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Recently Heera Singh Rana is passed away, he was a famous. अभी हाल ही में हीरा सिंह राणा का निधन हुआ है और वह फेमस थे, क्या क्या प्रसिद्ध थे वो? तो वो थे प्रसिद्ध सिंगर, मतलब गायक थे। ठीक है, इनके बारे में देख लेते हैं। उत्तराखंड के रहने वाले थे और लोकप्रिय लोक गायक थे जो लोकगीत गाते हैं। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। 1942 में जन्म हुआ था इनका, कहाँ? मनीला दंडौ दंडोली गांव में, अल्मोड़ा में। ठीक है, इनको हाल ही दिल्ली सरकार ने इनको गढ़वाल, कुमाऊनी और जौनसारी अकादमी का भी उपाध्यक्ष नियुक्त किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which nation has joined the global partnership on artificial intelligence as a founding member. अभी हाल ही में एक देश ने क्या किया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संस्थापक के रूप में वैश्विक भागीदारी में वो शामिल हुआ है, मतलब ग्लोबल पार्टनरशिप में शामिल हुआ है। ऐसा कौन सा देश है? तो नाम आएगा यहाँ इंडिया। इंडिया अभी हाल ही में इस global partnership on artificial intelligence में अभी एज अ फाउंडिंग मेंबर क्या हुआ है, शामिल हो गया है। ठीक है, है क्या एक्चुअली ये ये जो जी पी ए आई है यानी global partnership of artificial intelligence, इसको लॉन्च किया गया है कुछ विकसित राष्ट्र ने, जिसमें अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोपीय संघ, Australia, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Mexico, New Zealand, Korea, Singapore सहित भारत जैसे प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के समूह द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। और इसका मुख्य उद्देश्य है एआई के जिम्मेदारीपूर्ण विकास और मानवाधिकार समावेशन और विविधता, नवाचार और आर्थिक विकास में उपयोग का मार्गदर्शन करना। मतलब एआई का यूज़ करते हुए, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हुए मानवाधिकार यानी ह्यूमन राइट्स का और जो डाइवर्सिटी है, जो डेवलपमेंट हो रहा है, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, इन सभी में इस एआई का यूज़ करते हुए हमें क्या करना है, इनको एक नई ऊंचाइयों तक लेकर जाना है। तो यही इस पार्टनरशिप का मेन उद्देश्य है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, recently Madhavrao Patil is passed away, who was he. अभी हाल ही में माधवराव पाटिल का निधन हो गया है, ये कौन थे? तो ऑप्शंस हैं, फॉर्मर मेंबर थे राज्यसभा के, लोकसभा के मेंबर थे, या लोकसभा के स्पीकर थे, या कोई भी नहीं। तो आंसर रहेगा फॉर्मर मेंबर थे ये लोकसभा से। ठीक है, लोकसभा के सांसद थे। तो लोकसभा के सांसद के साथ साथ इनको जन लक्ष्मी सहकारी बैंक के संस्थापक के रूप में भी नियुक्त किया गया था और इनका हाल ही में भी निधन हो गया है। इन्होंने 1998 में कांग्रेस के टिकट पर नासिक से लोकसभा का, लोकसभा क्षेत्र से ही जीते थे। ठीक है, शरद पवार के बहुत बड़े समर्थक थे और 1999 में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के गठन के बाद उसमें शामिल होने वाले भी पहले व्यक्ति थे। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट हस्ती थे, तो याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which minister launched a device called Germiban which kills viruses and other germs by sterilizing, sanitizing and disinfecting large area. अभी हाल ही में एक मंत्री ने गर्मी बैन नामक एक उपकरण का लॉन्च किया है जो बड़े क्षेत्रों में स्टरलाइज और सैनिटाइजिंग, कीटाणु रहित करके वायरस और अन्य कीटाणुओं को मारता है। तो ये किस मिनिस्टर ने अभी लॉन्च किया है? तो नाम है इनका के किशन रेड्डी। के किशन रेड्डी ने अभी हाल ही में इस डिवाइस को लॉन्च किया है। ठीक है, तो देख लेते हैं जो गृह राज्य मंत्री हैं किशन रेड्डी जी, इन्होंने भी गर्मी वैन नाम के इस उपकरण को लॉन्च किया है और इस डिवाइस को जो विकसित किया है वो किया है अटल इंक्यूबेशन सेंटर एआईसी ने, association of lady entrepreneur of India यानी ALEAP और महिला उद्यमी यानी वुमेन्स एंटरप्रेन्योर हब द्वारा इसे विकसित किया गया। तीन तीन ऑर्गेनाइजेशंस ने इसको क्या किया है, विकसित किया है। ठीक है, इसका जो मेन एम है वो ये है कि इस डिवाइस से 99.9% सतह और वायु रोगाणुओं को मारने की क्षमता है इसे, इसमें मतलब किसी भी सतह पर ये इतने 99.9% तक रोगाणुओं को मार सकता है। ठीक है, साथ ही इस डिवाइस का इस्तेमाल क्वारंटीन केंद्रों में आइसोलेशन वार्ड, अस्पतालों सहित कोरोना वायरस को ख़त्म करने वाले सभी सामान्य स्थानों पर उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट इन्वेंशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which cabinet minister has launch the Indian gas exchange IGX platform. अभी हाल ही में कैबिनेट मिनिस्टर ने इंडियन गैस एक्सचेंज प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है, तो बताना ही कौन है? तो नाम आएगा यहाँ धर्मेंद्र प्रधान। इन्होंने ही अभी इस इंडियन गैस एक्सचेंज प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। हुआ क्या है एक्चुअली कि जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, जो केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री भी के पद पर नियुक्त हैं इस समय, ठीक है। इन्होंने अभी इंडियन गैस एक्सचेंज के प्लेटफॉर्म को, पोर्टल को लॉन्च किया है और ये पहला देशव्यापी ऑनलाइन डिलीवरी आधारित गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म होगा, ठीक है। साथ ही इसका जो मेन काम है वो ये है, ये स्वचालित ऑटोमेटिक वेब बेस्ड इंटरफेस है, ठीक है, और ग्राहकों को निर्बाध ट्रेडिंग अनुभव प्रदान करेगा, ठीक है। यहाँ ट्रेडिंग होगा, ठीक है। साथ ही यहाँ पर आ, क्या बोला गया ये देखिए ज़रा, आईजीएक्स को भारतीय ऊर्जा विनिमय यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी के रूप में शामिल किया गया है, जो भारत का ऊर्जा बाजार मंच है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक इकलौती एक इंडियन एनर्जी एक्सचेंज कंपनी है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Who has been appointed as the next ambassador of India to the Republic of Philippines? Philippines के नेक्स्ट एम्बेसडर ऑफ इंडिया कौन है, ठीक है। तो आंसर आएगा यहाँ श्री शंभू एस कुमारन, ठीक है। श्री शंभू एस कुमारन को अभी हाल ही में फिलीपींस का नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। इसके अलावा ये जो चार ऑप्शन हैं इनको मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन फिर से एक बार रिवीजन हो जाएगा तो देख लीजिए। सबसे पहले हम बात करते हैं संतोष झा की, तो ये बने हैं उज़्बेकिस्तान के एम्बेसडर। फिर राहुल श्रीवास्तव ये बने हैं रोमानिया के, और रवीश कुमार ये फिनलैंड के एम्बेसडर हैं, और मोनिका कपिल मोहता ये स्विट्ज़रलैंड की एम्बेसडर। ये सभी जून के ही अपॉइंटमेंट्स हैं, तो याद रखिएगा थोड़ा सा, है ना। बात करते हैं शंभू एस कुमारन की, तो ये फिलीपींस के राजदूत बने हैं और वर्तमान में किंगडम ऑफ मोरक्को के राजदूत थे, ठीक है। अभी यहाँ से इनको ट्रांसफ़र करके कहाँ पहुँचा दिया जाएगा, फिलीपींस में, ठीक है। फिलीपींस की बात करते हैं तो राजधानी मनीला है, मुद्रा यहाँ की फिलीपीन पैसो है, और राष्ट्रपति का नाम है रोड्रिगो दुतेर्ते, ठीक है। और आपको याद होगा एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर भी मनीला में है, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। Recently Atul Srivastava has passed away and he was a director of which company. अभी हाल ही में अतुल श्रीवास्तव का निधन हो गया है और ये एक कंपनी के निदेशक के पद पर थे, तो हमें बताना है कौन सी कंपनी है। तो नाम आएगा यहाँ सेल, सेल के निदेशक के पद पर ये थे, ठीक है। बात कर लेते हैं इनके, तो ये क्या थे, 12 मार्च 2018 से ही सेल के निदेशक यानी जो पर्सोनल डिपार्टमेंट को देखता है, कार्मिक डिपार्टमेंट को, उसके निदेशक थे ये, ठीक है। तो अभी इनका हाल ही में निधन हो गया है। बाकी हम भेल की बात करते हैं तो भेल के निदेशक हैं इस समय एम के वर्मा जी, साथ ही ओ एन जी सी के शशि शंकर और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के मुकेश कुमार सुराना, ठीक है। तो ये कुछ नाम हैं, आप जस्ट इन्हें देख लीजिए, क्योंकि जब भी ये आते हैं तो हमारे क्या माइंड में एकदम स्लिप कर जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा नाम याद रहेगा तो आप इजीली क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाएंगे। बात करते हैं न्यूज़ की। Next, RBI constitute PK Mohanty led internal working group. भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा भी भारतीय निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व और कॉर्पोरेट ढांचे पर मौजूदा दिशा निर्देश की समीक्षा के मुख्य उद्देश्य के साथ एक आंतरिक कार्य समूह नियुक्त किया गया है, गठन गठित किया गया है। मतलब एक क्या हुआ है, अभी आरबीआई ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया है, इंटरनल वर्किंग ग्रुप बनाया है, और उसका जो काम होगा वो होगा जो इस समय वर्तमान प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं उनकी ओनरशिप और उसके कंट्रोल से रिलेटेड जितने भी गाइडलाइंस हैं, जितने भी रेगुलेशंस हैं, जितने भी नियम हैं, उन सबको फिर से इवैल्यूएट करना, ठीक है। तो ये काम है अभी इस आईडब्ल्यूजी यानी इंटरनल वर्किंग ग्रुप का। और इसके जो इस समय निदेशक बनाए गए हैं वो हैं प्रसन्ना, डॉक्टर प्रसन्ना कुमार मोहंती, ठीक है। इनके निदेशक में ये कार्य करेगा। साथ ही 30 सितंबर 2020 को अपनी रिपोर्ट आरबीआई को सौंपेगा, ठीक है। आरबीआई की बात करते हैं तो यहाँ 25वें गवर्नर हैं शशिकांत दास, और इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और मुख्यालय है यहाँ मुंबई में, ठीक है। और इसकी स्थापना कोलकाता में हुई थी, ठीक। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। तो India's oldest first class cricketer Vasant Raiji dead at the age of 100। अभी हाल ही में एक सबसे वृद्ध प्रथम श्रेणी क्रिकेटर वसंत राय जी का निधन हो गया है। वो 100 वर्ष की आयु में थे जब उनका भी निधन हुआ है, ठीक है। दाएं हाथ के बल्लेबाज थे। साथ ही 1940 के दशक में 9 प्रथम श्रेणी के खेल खेले हैं इन्होंने, 277 रन भी बनाए थे, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने क्रिकेटर इतिहासकार भी मुंबई में जॉली क्रिकेट क्लब के संस्थापक सदस्य भी थे। ये मुंबई में एक जॉली क्रिकेट क्लब है, उसके ही संस्थापक सदस्य भी थे, ठीक है। तो इस तरह से इनकी कुछ इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, तो ये आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एक veteran Bollywood actor Pankaj Tripathi has been made the brand ambassador of Bihar Khadi by the Bihar government. Bihar government ने अभी बिहार खादी का एक राज, राज वो एक राजदूत कह सकते हैं, एम्बेसडर नियुक्त किया है, ठीक है। किसको किया है? बॉलीवुड एक्टर हैं पंकज त्रिपाठी, आपने कई फिल्मों में इन्हें देखा होगा। इन खादी ग्रामोद्योग बोर्ड ने सभी खादी संस्थानों के उत्पादन और सेल्स को बढ़ाने के लिए खादी वस्त्रों के नए डिज़ाइन बनाने के निर्देश दिए हैं। साथ ही राज्य की मधुबनी खादी का पूरे देश में प्रचार किया जा रहा है, ठीक है। तो इसी खादी को और ज़्यादा इसके जो इसकी सेल्स को बढ़ाने के लिए इसका जो एम्बेसडर बनाया गया है वो इनको पंकज त्रिपाठी जी को बनाया गया है, ठीक है। बिहार की बात करते हैं तो यहाँ राज्यपाल हैं फागू चौहान और मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, ठीक। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ है, India with 12 countries lead verified initiative of United Nations to Counter misinformation on COVID nineteen. अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन को लेकर बहुत सारी अफवाहें उड़ रही हैं, तो उन सभी अफवाहों, सभी मिस इन्फॉर्मेशन से को फैलने से रोकने के लिए अभी क्या है, यूएनओ ने बारह कंट्रीज़ के संग मिलकर एक इनिशिएटिव, एक पहल की है वेरीफाइड, इसे लॉन्च किया है, ठीक है। और इसको लॉन्च किया है, इसकी जो थीम रखी गई है वो है science solidarity and solution. Solution यहाँ लिखा नहीं है, सॉल्यूशन भी है इसमें, ठीक है। तो इसका मेन उद्देश्य यही होगा कि जो एक्यूरेट डाटा है वो दिया जाए, ना कि मिस इन्फॉर्मेशन दी जाए, ठीक है। साथ ही हम बात करते हैं यूएनओ की, तो अभी यहाँ सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस हैं और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, यूएसए के न्यूयॉर्क में। क्लियर। नेक्स्ट न्यूज़ है, in view of the COVID nineteen pandemic this year international yoga day on twenty first of June will be celebrated on digital media platform. हाँ, अभी ट्वेंटी फर्स्ट जून को हमारा इंटरनेशनल योगा डे आने वाला है, लेकिन इस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के चक्कर में इस साल ये कहीं भी एक साथ नहीं मनाया जाएगा, ग्रुप में नहीं मनाया जाएगा, ये डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मनाया जाएगा, ठीक है। आपको याद होगा इस साल ये इसका जो आयोजन है योगा डे का वो लेह में होने वाला था, लेकिन वहाँ पर ये पोस्टपोन हो चुका है, ठीक है। अब ये क्या होने वाला है, अब हर व्यक्ति अपने घर पर योगा करेगा और उसकी एक वीडियो बनाकर आयुष मंत्रालय में भेजेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका थीम है इस साल का वो है yoga at home and yoga with family, ठीक है। और साथ ही people will be able to join yoga day celebration virtually at seven A M on twenty one June, ठीक। साथ ही न, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने इकतीस मई को एक इनिश एक कंपटीशन भी लॉन्च किया था जिसका नाम है माई लाइफ माई योगा। ये वीडियो ब्लॉगिंग कंपटीशन है एक्चुअली, और इसको लॉन्च किया गया है आयुष मंत्रालय और आईसीसीआर ने संग में मिलकर इसे लॉन्च किया है। और इसमें यही होगा, आपको एक वीडियो अपलोड करनी होगी आयुष मंत्रालय की साइट पर, और उसमें क्या होगा, एक कैश प्राइज़ भी है, ठीक है। तो मेन मोटिव तो यही है कि raise awareness about yoga and to inspire people to prepare for and become active participant. मतलब योगा के प्रति अवेयरनेस बढ़ाना लोगों में, यही इसका मेन मोटिव होगा। The last news is historian Dinyar Patel's biography of Dadabhai Naoroji, Naoroji pioneer of Indian nationalism was published by Harvard University Press. अभी हाल ही में दीनियार पटेल नाम के एक हिस्टोरियन हैं, इन्होंने एक बुक लिखी है दादा भाई नौरोजी की बायोग्राफी के ऊपर। नाम है इसका Naoroji pioneer of Indian nationalism. इसे हाल ही में एक हार्वर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने इसे छापा है, ठीक है, पब्लिश किया है। तो ये जो बुक है ये दादा भाई नौरोजी की लाइफ के ऊपर है, पूरा उनके कैंपेन के ऊपर है। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट बुक बन जाती है क्योंकि यहाँ एक फ्रीडम फाइटर के ऊपर ये बुक है, तो थोड़ा सा ये नाम याद रखना पड़ेगा आपको इनके राइटर का, दीनयार पटेल, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे current affairs ख़त्म होते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। और if you like this video please share it and subscribe my channel also. Press the bell icon button to get my new videos also. So have a nice day and goodbye.